हेलो गाईज तो आज की वीडियो में हम करेंगे जेभी गुपता का सॉलूइशन एक हम करेंगे टांस्मीशन एंड डिस्ट्रिपिशन के कोश्य नमर 111 से लेके 151 तक तो चलिए स्टार्ट करते हैं इन ट्रांस्मीशन लाइन डिЖू डिस्ट्रिपिटेटइड को ऑे अब डिस्ट्रिपिटेड बोलने का मतलब क्या होता है लेको इस्ट्लिट बातना तो निगाएं उस यкимиघ्रेन है की रेजिस्टेंस है बट फिजिकली वह दिखता नहीं है और वह रेजिस्टेंस रिक्तम बराबर बटा होँआ होता है पूरे वायर में ठीक है वैसे हम जब ट्रांस्मिशन लाइं पड़ते हैं तीन तरगी पड़ते हैं शौर्ट मीडियम और लॉंग ठीक है उनकी जब हम स् ठीक है शौर्ट ट्रांस्मिशन लाइन मेडियम ट्रांस्मिशन लाइन की अब इसमें देखो जब आप एनलाइसिस करते हो ना इनकी तो आप एक चीज़ कंसिडर करके चलते हो जो शंट कंड़क्टेंस है उसको आप नेगलेक कर देते हो ठीक है बट एड़ अड़ एंड टो है न शंट कंड़क्टेंस आपके ट्रांस्मिशन लाइन में होता तो ही यह ठीक है बट हम बहुत वैल्यू कम होती है असलिए उसको नेगलेक करते है यह आपका एक पैरामिटर है ठीक है यह सारे आपके पैरामिटर होते है जिनको हम बोलते हैं इस्टिबीटेड कॉंस आने वाले जो 10 कोशन है वो आपके skin effect से related है तो 10 के 10 कोशन पूरे देखना अब यह आपको पूरा skin effect समझ में आएगा ठीक है अब जैसे जाए पहले समझते है इस question में कि skin effect क्या होता है ठीक है अब जैसे कोई भी conductor ले लो यह आपका कोई conductor है ठीक है इस conductor में आप देखो DC supply तो DC में आपके frequency कुछ भी नहीं होगी तो frequency के होगी 0 फ्रीकेंसी 0 होती है उसे से आपके कुछ भी inductance फॉर्म नहीं होता ठीक है कुछ भी inductance आपका DC supply के time आपके conductor में कुछ भी inductance नहीं होता उसे से जो current है वो current एक दम बराबर distribute होता है तो हम बोलता है यूनिफर्वर्ली और फिर बोल सकते हैं, uniform current density होती है आपके current की, यह आपका conductor है, तो यह आपका conductor है, ठीक है, छीए इस पूरे conductor में current हर जगा बराबर flow होगा, याँनि हर जगा 10 ampere flow होगा, ठीक है यह आपका उता है डी सप्लाइए के case में, तो इसको हम बोलते है uniform current density अब देखो same conductor में आप अगर AC supply देते हो AC में आपकी कुछ ना कुछ frequency होती है ठीक है या बोल सकते हो frequency AC में आपकी 0 नहीं होती तो frequency 0 नहीं होती तो ऐसे भी हम समझ सकते हैं कि AC में आपका कुछ ना कुछ inductance form होता है ठीक है इंडक्टेंस role play करता है न तो इस इंडक्टेंस की वज़े से क्या होता है देखो जो आपका conductor है ठीक है या पर कुछ conductor ठीक है इसी में बना देते हैं यह conductor है यह जो स्कीन है conductor की स्कीन के यह पर तो conductor में current बहुत ज़्यादा flow होगा ठीक है और center में आपका कुछ भी flow नहीं होगा यानि center में 0 ampere होगा यह से समझ सकते हो कि जो conductor की जो surface है यह फिर इसको हम बोलते है conductor की skin पर ज़्यादा current density है उससे इसी को बोलते है skin effect ठीक है तो इसको अगर ऐसे बनाए यह पर देखो यह जो portion है इस इस में आपकी current density सबसे ज़्यादा है यानि इस simple conductor की surface पर आपका current सबसे ज़्यादा flow हो रहा है center से current बिल्कु इस लिज़िक पर इस का हो रहा था इस पूरे area में flow है यह जो हीच वाला portion है यह जो conductor के बीच वाला portion है यानि यह पर तो कुछ भी current flow नहीं हो रहा तो यहाँ पे चाहिए resistance किता भी हो वो resistance आपके current का oppose नहीं कर रहा ठीक है तो वो resistance एक तरह से आपका found नहीं होगा ठीक है तो यहाँ पे simple अगर देखो मैं आपको समझाओ पहला point तो लिखते हैं कि skin effect आपका होता है inductance की वज़े से due to inductance and दूसरा इसके साथ आपका current flow हो रहा है यानि इतने एरिया में आपका current flow हो रहा है ठीक है तो basically हम बोल सकते हैं कि पहले के compare में area कम हो चुगा है ठीक है इसको effective area बोलेंगे effective area हमारा reduce हो गया ठीक है skin effect की वज़े से effective area reduce हो गया इसका मतलब क्या होगा कि resistance हमारा बढ़ गया इसका मतलब होगा inductive reactance कम हो जाता है ठीक है चीज़ inductive reactance कैसे कम होता है देखो जो आपका l होता है inductance का formula होता है देखो mu naught mu r ठीक है n का square a divided बढ़ जो भी आपका current है तो यहाप हमने क्या देखा skin effect में effective area कम हो रहा है तो उससे आपका inductance भी कम हो जाएगा inductance कम हो जाएगा तो reactance कम हो जाएगा ठीक है तो जितने point लिखा है सारे के सारे आपके exam के लिए important है ठीक है already question पूछे गए तो इनको आप याद रखिए ठीक है अब यह तो आपने समझ लिए skin effect क्या होता है ठीक है तो यहाँ से देखो skin effect आपका cross sectional area पर depend कर रहा है supply frequency पर depend कर रहा है permeability पर depend कर रहा है तो क्या बोलेंगे simple all of the above अब यहाँ पर आप समझ गए कि skin effect क्या होता है ठीक है और further देखते skin effect किस पर depend करता है कैसे काम करता है वगेरा skin effect in transmission line is due to इसकी वज़े से होता है तो देखो यह हमें पर समझ गए कि एक तो supply frequency की वज़े से होता है ठीक है और supply frequency जैसे ही आती है आपका self inductance भी conductor का role play करने लगता है ठीक है तो आपका simple यह क्या हो गया both a and b यानि d option आपका correct answer अब यहीं पर देखो एक और चीज़ समझते है कि skin effect और frequency का relation क्या रहता है ठीक है तो इसको समझते देखो यह आपका कोई conductor है ठीक है अब इसमें आपने दिये AC supply ठीक है अगर आप AC supply दोंगे तो इसमें हमें पता skin effect होगा यानि current जो है वो आपके उसके surface से ज्यादा flow होगा यानि यह आपके surface है ठीक है यहाँ से आपका current flow हो रहा है तो हम बोलते है ठीक है यह जो portion है न इसको हम बोलते है skin depth और इसको हम लिखते डेल से यह चीज़ ठीक है यह बहुत important है यह डेल वाला concept ठीक है इसको ध्यान से समझना देखो यह जो डेल होता है न इसका formula आप याद रखना है बहुत ज्यादा important है अब देखो अ आपका जो skin effect है skin effect ठीक है यह आपका क्या हो गया increase हो गया skin effect आपका increase हो गया आप देखो यह बोलने का मतलब क्या होता है कि मैं बोलूं कभी skin effect increase हो रहा है इसका मतलब होता है कि अब जो आपका current है ठीक है यह आपका conductor है इसमें current flow हो रहा है देखो अब यह जो area है न यह area क्य हुआ यह फिस इसको बोलते है इसको depth ठीक है यह depth आपकी क्या हो गई कम हो गई ठीक है less तो skin effect बढ़ने का मतलब है कि current आपका और ultra उसके surface के पास से ही flow होगा पीच में से बहुत कम current flow होगा ठीक है यह जो depth है न यह depth आपकी कम हो जाएगी तो skin effect बढ़ेगा तो यह depth आपकी क्या होगी कम होगी ठीक है बिकोज skin effect यही तो होता है कि conductor के surface से ज्यादा current flow होने लग जाए तो skin effect बढ़ गया इसका मतलब हो गया कि conductor की यह जो surface है वही से ज्यादा current flow हो रहा है ठीक है चीज तो यहापे देखो यह जो dotted है first case में यहापे skin effect इतना ज्यादा नहीं था तो आपका थोड़ा area ज्यादा कवर था यह ज्यादा area था ना यह ज्यादा area था ना यहापर बढ़ गया तो यह area देखो बहुत कम हो गया ठीक जिता ज्यादा skin effect उत्ती ज्यादा यह कम आपकी depth होगी ठीक है चीज तो यह दोनों relation आप याद रखो बहुत ज्यादा important है ठीक है इनसे question बनते है आपको बस relate करना आना चाहिए सारे question इसी से पूचे गए अब देखो जैसे step by step समझते ठीक है अगर मैं frequency को बढ़ाता हूं अगर frequency बढ़ेगी तो इससे क्या होगा देखो frequency यानी यह वाला formula भूला देखो मैरा डिल कम होगा यानी skin की depth कम होगी तो skin की depth कम होगी इसका मतलब क्या हुआ कि मेरा skin effect बढ़ेगा तो इसलिए हम क्या बोलते है कि frequency के बढ़ने के साथ आपका skin effect भी बढ़ता है direct relation में होते हैं न दानो तो यह दोना आपके direct relation में होते हैं यह आपको याद है तो यहाँ से आता है यह relation दूसरा देखो correlation ठीक है आपके conductivity ठीक है conductivity मतलब यह तो conductivity अगर बढ़ती है तो यहाँ से क्या होगा आपका जो scale है ठीक है scale आपका क्या होगा कम होगा ठीक है यह skin की depth कम होगी so skin की depth अगर कम होती है तो आपका skin effect क्या होगा बढ़ेगा अब एक सबसे important point देखो मैं चाता हूँ skin effect मेरा reduce हो जाए तो मैं इसको reduce क्या से कर सकता हूँ यह सबसे important point है आप क्या करो अगर आपका जो conductor है न इस conductor की आप resistivity बढ़ा दो ठीक है तो देखो अगर conductor की resistivity बढ़ाओंगा तो इससे क्या होगा मेरी conductivity कम होगी यह तो आपको पता है न कि resistivity बढ़ती है तो conductivity कम होती है तो conductivity अगर मेरी कम होगी तो मेरी depth क्या होगी depth मेरी increase हो जाएगी ठीक है यानि कि अब पहले के compare में current उल्टा जादा थोड़ा अंदर की फिरफ लोगा यानि यापे देखो यापे यापे center से flow नहीं हो रहा तो यापे मालने तब भी जो नया बनेगा न वो कुछ यह बन जाएगा तो पहले के compare में अब देखो इतने में current flow होगा यानि पहले के compare में area क्या हो गया एक तरसे बढ़ गया न तो depth आपकी अगर बढ़ती है तो यहाँ से simple बोल सकते हो कि skin effect आपका कम हो गया तो skin effect को reduce करने के लिए आप क्या कर सकते हो conductor जो आपका जो material है उसकी resistivity आप बढ़ा दो ठीक है resistivity उसकी बढ़ा दो यह एक important point है जो आपको depth कम होती है skin की ठीक है skin depth अगर कम होती है तो आपका skin effect है वो आपका increase होता है तो आप यह सब चीज़े याद रखिएगा ठीक है बहुत ज़्यादा important exam में जो को रट के कब तक काम चलाओंगे ठीक है चीजों को समझ लो एक बार ताकि फिर कभी रटना नहीं बढ़ेगा clear है तो यह सब चीज़े आप समझ के रखो कि कैसे होता है simple आपको यह skin depth का formula याद होना चाहिए और यही से हम समझ गए यह से एक चीज़ समझ गए कि skin effect बढ़ता इसका मतलब है कि जब ज़्यादा current उसकी surface से flow होगा यानि यह area कम हो जाएगा skin effect का बढ़ने का मतलब ठीक है यानि skin effect बढ़ेगा तो हमने बताया न कि effective area कम हो जाएगा ठीक है effective area हमारा कम हो जाएगा यानि पहले अगर ज़्यादा area से current flow हो रहा था अब उल्टा और कम हो जाएगा area ठीक है आप बताया न यह area और कम हो जाएगा clear है यह चीज समझो skin effect का मतलब ठीक है चीज लगला motion देखते है effective resistance of a conductor will be same as ohmic resistance when यानि देखो आपका जो effective resistance है वो same होगा ohmic resistance के ohmic resistance मतलब जो resistance की वज़े से होता है तो इसमें आपका यह कब हो सकता है यह आपका तभी होगा जब आपका कुछ भी आपका skin effect ना होता हो और skin effect कुछ भी नहीं होगा कब नहीं होगा skin effect जब आपका current एकदम uniformly distribute हो ठीक है तो क्या वो लेंगे current is uniformly distributed in the cross section of the conductor ठीक है यानि C option आपका correct answer because देखो अगर current uniformly distribute नहीं होगा तो क्या होगा कि पहले अगर current uniformly distribute हो रहा है तो मान लेते resistance आ रहे ठीक है बट second case में अगर current uniformly distribute नहीं हो रहा तो आपका resistance बढ़ जाएगा ठीक है तो बट इसने क्या बोला कि same होना चाहिए तो same कब होगा जब आपका current uniformly distribute हो जाए तो दोने केस में आपका resistance same हो जाएगा ठीक है यानि देखो किसी भी conductor में आप अगर AC current flow करवाते हो तो हमें पता है कि जो current है वो उसकी surface से ज़्यादा flow होता है तो क्या बोलेंगे portion of the conductor near the surface carries more current in comparison to the core यही तो skin effect आपका तो be option correct answer increasing the frequency of transmission line will तो देखो simple मैंने आपको समझा दिया देखो frequency आप अगर बढ़ाओंगे frequency आप अगर increase करते हो तो इससे क्या होगा आपका skin effect बढ़ेगा ठीक है या फिर दूसरी टम में आपको लिखाओ आपको frequency बढ़ाओंगे तो skin depth आपके क्या होगी कम होगी ठीक है skin depth अगर कम होगी आपका skin effect बढ़ेगा तो आपका जो effective area है ठीक है effective जो cross sectional area होगा वो क्या हो जाएगा आपका reduce हो जाएगा और area अगर आपका reduce होगा तो resistance क्या हो जाएगा simple बढ़ जाएगा ठीक है C option आपका correct answer because बाकी चीज़ आप देख भी सकते हो option देखो आपका एक है देखो shunt reactance एक आपका है series reactance तो shunt का मतलब होता है capacitance की बात करता है ठीक है तो capacitance में देखो क्या होता है xc आपका ठीक है xc कैसे लिखते है 1 upon j omega c j omega c तो frequency आपके देखो क्या होता है j omega l j omega l तो याप फ्रिक्वेंसी बढ़ा रहे हो याणि omega बढ़ा रहे हो तो omega बढ़ा गया तो xl क्या होगा बढ़ना चाहिए तो याप बता रहे है decrease तो ये भी गलत हो गया ठीक है तो simple क्या होगा कि resistance आपका बढ़ जाएगा only याणि c option आपका correct answer skin effect आपका skin effect क्या करता है ये पूचा है ठीक है तो अभी हमने समझ लिया कि skin effect हमेशा हमारा जो area होता है effective area इसको कम कर देता है ठीक है और effective area कम होने की वज़े से हमारा जो resistance है ठीक है बोल सकते है या फिर जो आपका effective resistance को ये बढ़ा देता है ठीक है एंड आपका जो inductance है L इसको कम कर देता है ठीक है तो inductance को कम करने का मतलब क्या होता है कि ये XL को कम कर देता है यानि जो इसका reactance है तो ये क्या कर देता है कम कर देता है ठीक है यह चीज मैं already आपको detail में समझा चुक हूँ ठीक है starting के question में आपको समझा दिया था कि मैंने यह आपको बोला भी तक है कि याद रखना यह आपके लिए important है ठीक है तो resistance को बढ़ाता है और XL को कम करता है ठीक है skin effect आपका क्या बोलेंगे increase the effective resistance but reduce the effective internal reactance यापका correct answer skin of a conductor reduce with the increase in यापका skin effect ठीक है किसी भी conductor का reduce होता है इसके बढ़ने के साथ supply frequency बढ़ाते हो तब तो skin effect increase होता है तो यह तो बलात हो गया area of cross-sectional के साथ भी बढ़ता है permeability of conductor के साथ भी यह बढ़ता है अब का answer क्या होगा simple resistivity अब कैसे हुआ resistivity यह भी एक बढ़ आपको फटा-फट समझा देता हूँ यह आपको कंड़क्टर है ठीक है इसमें आप दे रहे हो AC supply तो अगर AC supply दे रहे हो यानि इस conductor में skin effect होगा confirm है ठीक है यानि skin effect मतलब इसकी surface से ज्यादा current flow होगा ठीक है यह पर देखो यह पर एक term आती है ठीक है यह जो area है न जिस area मैंसे यह current flow होता है यह जिस particular area के लिए ठीक है यह जो portion है इतना इस इसमें आपका current flow हो रहा है तो इस area को हम बोलते skin depth और इसको हम लिखते dale ठीक है और जो dale का जो formula होता है यह जो area है यह जो area है यह आपका dotted line और यह आपके conductor की skin इसके बीच में जो area है न यह आपका क्या होगा कम हो जाएगा ठीक है अगर skin effect बढ़ेगा तो तो यह आपका conductor हो गया ठीक है area आपका कम होना चाहिए तो यह हमने कम कर दिया ठीक है और इसमें आप देख सकते हो जो इस case में जो depth है ठीक है जो skin depth है ये पहले के compare में क्या है क्या है less है ठीक है तो यहाँ से आप एक relation क्या समझते हो कि आपका जो skin effect है ये और ये आपका skin depth है ये दोनों inverse relation में रहते है अब देखो अगर मैं मेरा जो ऐसा material यूज करता हूँ इसकी मेरी resistivity बहुत जादा हो resistivity मेरी जादा हो उस conductor की ठीक है तो resistivity अगर जादा होगी तो उस material के conductivity कम होगी ठीक है अगर उस material के conductivity कम होगी तो इसकी जो skin depth है वो क्या हो जाएगी आपकी बढ़ जाएगी ठीक है skin depth अगर बढ़ जाएगी तो आपका skin effect क्या हो जाएगा reduce हो जाएगा तो इस question में क्या बोला कि skin effect आपका reduce होता है किसके बढ़ने के साथ ठीक है तो आपने क्या देखा कि resistivity अगर बढ़ती है तो आपका skin effect reduce हो जाता है यहाप यह reduce हो रहा है clear रहे चीज़ यह तो इसलिए मैंने बोला कि आप resistivity को increase कर दो तो आपके conductor material की तो आपका skin effect reduce हो जाएगा यह चीज़ आपके ठीक है तो देखो skin effect reduce होने का मतलब क्या हुआ कि यह जो dotted line है अब यह नई dotted line का यह यह बनेगी तो reduce हुआ है इसका मतलब हुआ कि आपका जो area है इसका मतलब एक awfully एरिया है वह आपका बढ़ गया ठीक है तो effective area बढ़ गया मतलब देखो पहले ही आपका इत्ता सा area था ना इत्ता सा area था जिसमें current flow हो रहा था अब आपका यह या तक area हो गया ठीक है तो area आपका बढ़ गया ठीक है यानि skin effect भी आपका कम हो चुका है तो resistivity को अगर बढ़ाते हो क्या हुआ current आपका देखो और अंदर की तरब भी flow होने लग गया ठीक है यानि current अच्छे से distribute होने लग गया और resistivity बढ़ाते हो तो current यह आपे भी flow होने लग जाएगा ठीक है तो पूरे conductor में आपका current uniformly distribute हो सकता है अगर आप resistivity उसके बढ़ा देते हो ठीक है तो अगला कुशन देखते है skin effect in a conductor is proportional to ठीक है तो simple आपका यह अपने diameter के square के proportion होता है ठीक है diameter पर कैसा proportion होता है यह तो आप समझी सकते हो तो आपका skin effect area के directly proportion होता है ठीक है area बढ़ेगा तो आपका basic में बतले वह हुआ कि आप pi r square अगर circular conductor लेते हो तो area के ओगा pi r square ठीक है r square में अगर उसका diameter की term में लिखोंगी तो d by 2 chi square तो d square के proportion होगा ठीक है तो simple इसलिए क्या बोलेंगे यह option आपका correct answer in order to reduce the skin effect at ultra high frequency ठीक है तो देखो आपको अगर skin effect reduce करना है ultra high frequency पर ठीक है तो ultra high frequency बोलने का मतलब के है कि frequency आपकी बहुत जादा है frequency आपकी बहुत जादा है ठीक है बहुत जादा तो अगर frequency अगर बहुत जादा होगी आपकी skin depth क्या होगी बहुत कम होगी skin depth आपकी बहुत कम होगी ठीक है skin depth मैंने बता रहा क्या formula ठीक है आपको बोला भी है बहुत important इसको याद रखिए ठीक है root 2 upon यह आपका conductivity omega then mu ठीक है यह आपका root में था तो यह जैसे आपको conductor है ठीक है अब दोखो यह पूरा conductor में आपका पूरा एकदम बराबर conductor ठीक है normal जैसे conductor होता है वैसा wire है अगर आपका frequency बहुत जाद होगी ठीक है frequency बहुत जाद है तो आपका जो depth हो बहुत कम होगी ठीक है तो depth एकदम में छोटी सी बनाता हो यह आपकी एकदम छोटी सी depth हो गई ठीक है यह जो छोटा सा बहुत एकदम कम मामूली area देख रहा है न इस इसमें आपका current flow होगा इतने से portion में आपका current flow हो रहा है अब बीच में आपका कुछ भी current flow नहीं हो रहा है ठीक है conductor की surface में सिर्फ current flow हो रहा है ठीक है तो अब यहापे देखो आपका जो इस conductor का जो बीच वाला material है यह तो आपका बीच में आपका कुछ भी नहीं होता है इस टाइप का आपका conductor यूज करो तो हम इसके लिए यूज करो तो copper tube मतलब आपकी जो नॉर्मल जो ट्यूब होता है वैसा ही यानि बीच में आपका कुछ भी material यूज नहीं कर रहे है विकाज हमें पता एकर frequency बहुत जाता है तो य बीच में कोई material नहीं है तो वैसे वापे कोई current flow नहीं होना तो हमें चाहिए भी तो नहीं material तो इसलिए हम यूज करते है copper tube ठीक है यह आपकी हो गई copper की tube हो गई ठीक है because frequency बहुत जाद है तो current आपका simple यहाँ यहाँ से ही flow होगा बीच में आपका कोई current flow होगा नहीं ठीक ह है यह और कम हो जाएगी तो frequency की वाज़ इसलिए उसकी depth और कम हो गई यानि कि अब और आपकी जो copper tube है न उसकी simply इसके surface से ही current flow होगा बीच में से कुछ भी current flow नहीं होगा ठीक है तो copper tube हम इसलिए यूज करते है और थोड़ी आपकी conductivity भी बढ़ जाए इसलिए हम इसमें silver plating कर देते हैं ठीक है चीज तो यह option आपका correct answer 100 km long transmission line is loaded at 110 kV if the loss of the line is 50 megawatt and the load is 150 megavolt ampere the resistance of the line is resistance क्या होगा यह पूचा है ठीक है अब देखो जो आपकी normal apparent power लिखते हो ठीक है क्या होती है root 3 आपका जो भी line voltage है multiplied with आपका line current तो यहां से अगर मैं line current निकालता हूँ तो कितना मिलेगा जो भी apparent power है divided by root 3 multiplied with आपका जो भी line voltage है ठीक है तो यहां से simple देखो मैं line current निकालता हूँ ठीक है voltage आपका देखो किता है 110 kv ठीक है 110 into 10 की power 3 because यह kv में ठीक है तो आप simply solve करो calculator से तो आपको जो line current मिला इस case में ठीक है यह आपका आगे 788.22 ampere तो देखो power loss क्या हो जागा simple therefore power loss क्या होता है current ठीक है तो 15 into 10 की power आपका यह 6 equals 2 3 into आपका line current हमने निकाल चुके 788.22 इसका square multiplied with आपका RL जो क्या आपको निकालना है यहां से 3 से 15 यह 5 ताइम चला जाएगा इसको simply solve करेंगे तो यहां पर आपको जो resistance मिल जाएगा ठीक है आपका simple answer क्या हो जाएगा 8.06 ohm per phase यह यह option आपका correct answer the component inductance due to the internal flux linkage of a non-magnetic straight solid circular conductor per meter length has a constant value and is independent of the conductor diameter because जैसे आपका conductor है ठीक है पान लेते यह हमारा कोई conductor है clear है इतना अब जैको इस conductor का कुछ ना कुछ क्या होगा diameter होगा ठीक है का formula क्या होगा integration करेंगे simple r से infinite mu not i upon two pi x और किसके respect में कर रहें dx के respect में ठीक है तो जो total flux होगा इस particular conductor का वो किता हो जागा दोनों को add कर देंगे ठीक है simple दोनों को add कर दिया add करेंगे तो mu not i upon two pi common आ जाएगा बाकी अंदर यह formula बन जाएगा ठीक है अब यहापर देखो यहापर जो one by four है न ठीक है one by four यह आपका क्या रिप्रेजंग करता है यह आपका रिप्रेजंग करता है internal flux linkage को और one by four आपका क्या है एक constant value है ठीक है एक constant value है न वन बाइ फोर तो आपकी clear है one by four आपकी constant है और क्या बता सकते हो यहापर ना तो आपका कोई radius है ना आपका conductor का diameter है यानि आपका internal flux linkage ना तो आपके diameter पर depend कर रहा है ठीक है नाई radius पर depend कर रहा है तो क्या लिएक सिंपल not depend on diameter diameter किसका आपके conductor का ठीक है पोशन में इसने यह बोलाता है जो आपका internal flux linkage होता है ठीक है उसकी एक constant value होती है ठीक है कित्ती होती है one by four और यह आपका independent होता है conductor diameter के क्यों independent होता है यह पूचा है ठीक है तो देखो यहापके current तो आपके AC flow होता है ठीक है AC flow होता है AC में आपके frequency नॉर्मल किती ही लेते है हमारे 50 Hertz लेते है ठीक है तो यह frequency ते ज्यादा नहीं है कि नॉर्मल है तो हम ऐसा जूम करके चलते हैं कि हमारे skin effect बिल्कुल भी न नहीं हो रहा यानि जो current हमारा है वो कि तुम uniformly distributed है अगर current हमारा uniformly distributed होगा तभी आपका internal flux linkage आपके diameter पर डिपेंड नहीं करेगा ठीक है तो ऐसा हम अजूम करके चलते है कि जो current flow और आपके conductor में वह आपका uniformly distributed हुआ है पूरे conductor के cross section में ठीक है अगर ऐसा आप अजूम नहीं कर पूछ लेते हैं और external का भी कभी पर पूछ लेते हैं और आपको total भी पूछ लेते हैं consider a long two wire line composed of solid round conductor the radius of both conductor is 0.25 cm and the distance between their center is 1 meter if this distance is developed then the inductance per unit length दो दो wire के लिए बोला है ठीक है तो पहले दो wire के लिए जो आपका inductance होता वो देख लेते देखो यह कोई दो conductor है आपके A conductor और यह आपका B conductor ठीक है दोनों की radius आपकी R और इसकी भी R ठीक है दोनों के बीच में जो distance है यह आपका D clear है इतना अब जो को formula आपके लिए important है उनको देख लेते क्या-क्या formula होते ठीक है फिर question पर आएंगे देखो पहला आपको flux linkage का formula होता है clear है जैसे A conductor के लिए flux linkage और B conductor के question में भी लिखवा चुका हो ठीक है ना तो क्या हो जागर simple 2 into 10 की बार minus 7 I A यानि A के लिए लिए लिख रहा हो इसलिए यह वाला current ठीक है अब मैंको तो चाहिए inductance की बात कर रहा है ठीक है inductance में बताना है न क्या variation होगा inductance के लिए simple flux linkage upon आपका जो भी current है ठीक है अब अगर मैं L A की value निकालूँगा यानि inductance of A conductor तो वो कैसे निकालूँगा simple flux linkage of A upon आपका जो A में जो current flow होगा ठीक है तो देखो यहापर flux linkage में I A है और divide में भी आई है तो यह cancel out हो जागा simple तो दोनों में inductance क्या हो जागा देखो simple 2 into 10 की बार minus 7 ठीक है यहापर I A cancel out हो गया clear है तो एक आता है loop inductance एक term आती है आपकी loop inductance ठीक है यह भी आपको एक्जाम में direct पूछ लेते है loop inductance डेको loop inductance क्या होता है दोनों conductor का combine कर देना simple inductance ठीक है तो simple क्या हो जागा LA plus LB तो दोनों में सारी value same है तो देखो 2 plus 2 simple 4 हो जाएगा ठीक है 4 times हो जाएगा तो यह आपका आगया 4 into 10 की पर माइनस 7 1 upon 4 plus log e d upon r और unit आपकी सबसे ज़्यादा important है ठीक है inductance वाले questions में आप unit में ही mistake करते हो ठीक है तो unit आप याद रखिए कि यह जो formula आपका unit के है इसमें energy per meter है ठीक है अब एक और important formula बनता है वो भी देख लेते है देखो LA equals 2 2 into 10 की पर माइनस 7 log e d upon r- आया है ठीक है modification case में और हमें यह formula मिला ठीक है यह formula भी आपके exam के लिए बहुत important है ठीक है तो मैंने तीन इस्टार लगा है तीनों formula आपको मुह पर याद होना चीए ठीक है इत्या important है formula तो यहापर जो r- है यह आपको होता effective radius conductor की effective radius यह value आपको direct याद रखना है देखो 0.77 0.7788 इंटू आपका radius जो भी है conductor की ठीक है तो यह आपको direct याद रखना है यह बहुत important है clear है यह पर यह पर 0.7788 यह सब आपको पता हो का सा आती है ठीक है तो यह आपके फॉर्मूले हो गए जो आपको दो conductor यानि two wire line के लिए आपको याद होने चीए formula ठीक है ठीक है चीज यह लिख लेता हूँ ठीक है अब यहाँ पर हमने देखा यहाँ पर यह आपका proportional होता है simple log e d upon r' के clear रहेता है ठीक है ठीक है यह इसने देखो first case लेते तो first case इसने बोला है कि जो radius आपकी है radius किती दी इसने 0.25 cm 0.25 cm और जो distance दिये है यानि conductor के बीच में जो distance है यह इसने 1 meter दिये है इसको भी cm में लिखते है यह आपकी देदी 100 cm क्या तक आपका ठीक है जो second case है ठीक है second case में इसने बोल दिया कि हमने double कर दिया ठीक है अब बोले देखो if this distance is double ठीक है यानि हमने क्या किया है इस distance को double किय है और radius अभी आपकी same है ठीक है तो radius अभी आपकी 0.25 cm है 0.25 cm और distance को में double कर दिया है नहीं 200 cm कर दिया ठीक है तो जब बताइए कि inductance में क्या change आगा यह पूचा है ठीक है तो या से simple आप देखो first case के लिए अगर मैं लिखता हू तो first case के लिए अगर मैं लिखता हू 200 upon आपका 0.25 क्या तक ठीक है आपका यह value आपको किते मिल दाएगी 5.99 ठीक है दूसरी value अगर निकालते हम यह आपको मिलेगी 6.68 क्या तक ठीक है तो यह से एक चीज़ आपने notice की कि देखो आपने यह पर distance को तो double किया है ठीक है दोनों के बीच में जो distance है तो आपने double कर द दिया बड़ distance को double करने की वज़े से देखो आपका जो value है यानी जो inductance की value वो double नहीं हुए यहापर देखो यहापर अगर double होती तो इसको approximate में 6 लिख सकता हूं तो 6 का double 12 यानी में 12 मिलना चाहिए था but में 12 मिल रहा है 6.68 मिल रहा है यानी मेरा double नहीं हुआ है यानी मेरा double 6 है, 6 का double तो 12 मिलना चाहिए ना मैंको, बड 12 नहीं मिल रहा है, मैंको किता मिल रहा है, 6.68 मिल रहा है, clear है, increase हो गया बड़ डबल नहीं हुआ है, ठीक है चीज़, बढ़ना कुछ लोग क्या देखते हैं, कि since inductance आपका देखो, log e d, तो d को अगर आप double करते हो, तो inductance भी double हो जाए, तो जलबाजी में ऐसा नहीं करना, because log में आपका ऐसा नहीं है कि log की value double कर रहे हो, तो आपको overall double हो जाएगा वह value, ठीक है, तो हम simple क्या बोलेंगे, increase तो होगा, बड़ डबल नहीं होगा, यह इसी option आपका correct answer, the inductance of a single phase 2 wire, power transmission line per kilometer, gets double when the, अब देखो, inductance का formula हमने अभी देखा, ठीक है, मैं per phase के लिए लिख रहा हो, 2 into 10 की power minus 7, तो आपका देखो, log e, आपकी d upon r' ठीक है, d आपकी distance है, दो conductor के बीच की, ठीक है चीज़ी है, और unit इसकी क्या थी, आपकी henry per meter, ठीक है चीज़ी है, अब देखो, इसको आपको double करना है, तो double आप कैसे कर सकते हैं, अगर इस distance को double करते हैं, इस d को double करते हैं, तब तो आपकी नहीं हो रही है, आपने check कर ले हैं, ठीक है last question में, अगर इसको d को चार गुना भी कर दो, तब भी आपकी double नहीं होगी, ठीक है चीज़ी, ये okay नहीं होगी, ये करके भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है, radius of the wire is double, तो देखो radius को तो double करके करीज नहीं सकते, देखो, इस rs को आप अगर बढ़ाओंगे, तो inductance तो आपका कम होगा, आपको तो inductance को क्या करना है, double करना है, double कैसे कर सकते हैं simple, क्या करो जो distance है न, distance between the wire, is increased as the square of original distance, यानि कि square कर दो, तो यहापे देखो, simple, यहापे square को उटा के, यहापकी root में आ जाएगी, ठीक है, then यह पूरे का, अब जैसे आपने square लिया, तो यह power आपकी क्या जाएगी, आगे shift हो जाएगी, ठीक है, यानि power आपकी यहापे आजाएगी, तो बोल सकते हो, को inductance आपका double हो जाएगा, ठीक है, ऐसा आपका यह double हो सकता है, तो C option आपका, correct answer, inductance of an overhead line, in comparison to that of a cable of same capacities, ठीक है, तो inductance आपके overhead line का, बहुत जादा होता है, तो यह option आपका correct answer, अब जादा क्यों होता है देखो, overhead line में, यह आपके ओगी overhead line, ठीक है, यह R phase, यह Y phase, और यह आपका B phase, ठीक है, तो इन में क्या होता है, overhead line में, यह जो distance होती है न, conductor के बीच की distance, D, ठीक है, यह आपकी large होती है, distance आपकी large होती है, और हमें formula अपने पढ़ लिए, inductance के, distance जित्ती जादा होगी, उत्ता जादा आपका, यह होगा, ठीक है, ऐसा माँ सबज़ेगा, distance को double करोंगी, small होती है, तो यह option आपका correct answer, the inductance of a single phase two wire line, is given by, यहनि, कोई आपकी single phase two wire line है, उसका inductance बता था है, ठीक है, तोनो, पूरी दोनो conductor का combine पूचा है, यहनि, loop inductance पूचा है, ठीक है, इस question में, बोला, capital D को तो आप लेके चलो, distance between conductor, और small r को लेके चलो, आप radius between the conductor, ठीक है, तो अलएड ही हम देखो, ऐसे ही करते हुगा आ रहे, तो inductance अगर मैं देखो, एक conductor का लिखता हो, माल ले तो अले ले, ठीक है तो अभी तक देखो लिखते हुगा रहे हो, पर मीटर में, portion में unit देखो, सब option में दी है, milli henry पर किलोमेटर, ठीक है, पहला मैं को milli henry पर किलोमेटर में लाना पड़ेगा, तो यहाँ पर 10 की पावर minus 7 है, तो milli के लिए मैं को किता चाहिए होता है, milli का मतलब होता है, 10 की पावर minus 3, ठीक है, तो यहाँ आपका हो जाएगा minus के 4, ठीक हो 4, 5, 6, 7, तीन कम कर दिया न, तो यहाँ आपका हो गया, ठीक हो 1 upon 4, प्लस आपका, log E, capital D upon, आपका R, ठीक है, अब यह किसमे हो गई, इसकी unit क्या हो गई, milli henry पर मीटर हो गई, मैं को चाहिए किसमे, kilometer में चाहिए, ठीक है, मैं क्या करता हो, देखो, simple, उपर भी thousand से multiply करता हो, और नीचे भी thousand से multiply करता हो, ठीक है, तो यह आपका meter में था, ठीक है, तब meter को मैंने thousand से multiply किया, यह क्या हो गया, kilometer में बन गया, ठीक है, यहाँ बचा है, basically 2 by 10 बचा है उसको मैं 0.2 लिख सकता हूँ, ठीक है तो यहाँ से मैं को जो LA का formula मिला, किता बन गया देखो 0.2, ठीक है जब ब्रैकेट आपका, ठीक है 1 by 4 प्लस आपका log E D upon आपका R ठीक है, unit इसकी क्या बन गया देखो milli henry per kilometer ठीक है, तो यह unit में इसलिए बोला था हूँ, बहुत जादा important आपके लिए unit और इसी को, आप ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है देखो, दो formula में आपको लिख वायते है LA को और कैसे लिख सकते है, 0.2 ठीक है, log आपका E, capital D upon आपका R', ऐसे भी लिख सकते है और unit इसकी क्या होगी milli henry per kilometer clear है, यह आपने लिखा R' यानि effective radius की term में लिखा इसने आपने, ठीक है, तो देखो, अगर मैं आपका, दोनों conductor के लिखता हूँ ठीक है, जिसको हम बोलते है, loop inductance यह कितना आजाएगा, simple देखो 2 times हो जाएगा, तो यह 0.2 का इसको 2 से multiply है कर, तो यह आपका आजाएगा 0.4, 0.4 log E, आपका, capital D upon आपका R', ठीक है unit आपकी हो जाएगी, देखो, milli henry per kilometer या तक ठीक है, आपका, तो यह आपने option पहले check किये, option में हमने देखा, कि जो भी option दिये न, वो हमें 1 by 4 की term में तो एक भी option नहीं दे रखा, ठीक है तो इसका मतलब obvious ही बात है कि R' की term में दे रखा होगा, ठीक है, तो इसलिए हमने simple R' की term में इसको लिख लिया ठीक है, तो यह आपका अंसर क्या हो जाएगा, simple यह option आपका correct answer, ठीक है यहापे इसने यह R दिया है यह प्रभवलिया R' होगा यहापे, ठीक है यह formula आपका बनेगा, 0.1 log E D upon R' for 11 kv line the inductance per kilometer per phase will be of order of, ठीक है तो 11 kv के लिए आपका inductance होता है 1 million degree, ठीक है theoretical question है यह option correct answer for a single phase overhead line having solid copper conductor of diameter 1 centimeter, तो देखो diameter बोला इसने 1 centimeter, ठीक है, तो radius किती हो गई तो मैं यह आपे लिख लिए तो, radius मेरी है 0.5 centimeter, यह तक ठीक है फिर क्या बोला देखो, space 60 centimeter between the center, यानि distance है दोनों conductor के बीच में यानि D, यह किता दिया इसने 60 centimeter, ठीक है दोनों के unit same है, कुछ change करने की जुरूत नहीं double of inductance in milli henry per kilometer, ठीक है milli henry per kilometer बताना है, तो देखो अभी अभी हमने देखा formula, के inductance का, क्या होता है, देखो 0.2, ठीक है bracket, 1 by 4 plus आपका log E, capital D ठीक है, या फिर इसको small d लिखते है because या पर small d लिखी है upon आपका radius R, ठीक है और unit की क्या बनी थी, आपकी milli henry per kilometer last to last question में यह हमने अभी देखा है अब यह वाला formula हम क्यों use कर रहे है because हमने option देखे, देखो option देखे, एक बार आपको पता करना है कि कौन सा formula आपको use करना है, ठीक है, या पर distance किती है 60 cm तो यह आपका 60 radius किती है 0.5 तो यह आपका 0.5 clear है, unit किती है milli henry per kilometer clear है, तो इसको देखो थोड़ा solve करते है किता हैगा देखो, 0.2 upon 4 0.2 divided by आपका 4 ठीक है, plus यह आपके आज आगा 0.2 ठीक है, log e 60 upon 0.5 ठीक है, ठीक है, तो यह आज से देखो, यह point को remove करते है नीचे 0 आगया, यह आपका आजाएगा 1 by 20, तो 1 by 20 यानिकि यह value आपके आगए 0.05 0.05 plus आपका, यह आगए 0.2 ठीक है, log e यह आपका आगया 60 upon 0.5 ठीक है, यह आपकी unit कि लिख लेते है, milli henry 60 upon 0.5, यह आपका C option, correct answer, clear है ठीक है, यह option में इसने 60 दिया है नीचे 0.5 नहीं है, ठीक है न, C option आपका correct answer होगा, ठीक है इसमें तो आपको ऐसे ही दे रखा था, ठीक है, इसलिए आपका C option correct हो गया, तो इसको आप अगर solve करते हो इसको आप अगर solve करेंगे तो यह जो L is की value मिलेगी index की 1 milli henry per kilometer, ठीक है अब जोको आप same अगर, यह वाला formula यूज करते है, ठीक है, आपने एक और formula पढ़ा होगा देखो, L equals to 0.2 log e, ठीक है log e, आपकी जो भी distance है पॉन आपका r dash, ठीक है यह आपका r dash की value मिलती, यहाँ से भी आपका answer 1 milli henry per kilometer यह आता, ठीक है, दोनों से यह answer आता, ठीक है, यह दोनों जो formula है, यह आपके solid copper conductor के लिए होते है, ठीक है, अगर इसने hollow conductor बोला होता, तो आपका यह 0.05 नहीं आता, ठीक है hollow conductor के लिए, आपका सिर्फ यह वाला answer होता, कि 0.2 log e 60 upon 0.5, यहाँ से यह जो d option आपका, कि d option आपका यह आपका होता है hollow conductor के लिए ठीक है चीज, तो अगरा कुशन देखते है a three phase transmission line has its conductor at the corner of equilateral triangle with side 3 meter the diameter of each conductor is 1.63 cm, the inductance of the line per phase per kilometer is, यानि कि मैं देखो, conductor कैसे, यह आपका एक conductor, यह आपका दूसरा conductor, यह आपका तीसरा conductor equilateral triangle मतलब सारी distance same है, ठीक है, तो यह जो इनके बीच में distance दे रखिया conductor के बीच में यह में दिये 3 meter, यह 3 meter, और conductor का diameter यह भी दे रखिया, ठीक है diameter यानि यह पूरी distance किता दिये diameter, देखो 1.63 cm 1.63 cm जा तक ठीक है आपका आप देखो, quotient की जो quotient के according, देखो radius एक ठीक है, इन conductor की radius किती हो जागी, देखो simple 1.63 आपका diameter है तो 2 से divide कर दो, ठीक है तो आपको radius मिल जाएगी 0.815 cm ठीक है, जो distance है ठीक है, यानि जो distance हम निकालते हैं, यह कैसे निकालेंगे, देखो, इसको लिको capital D, ठीक है distance अब यहाँ पे देखो, 3 conductor है कैसे निकालते हैं, simple इसके लिए देखो, D1, D2, D3 ठीक है, bracket, since 3 है यहाँ आप आजाएगा 1 by 3 clear रहे, यहाँ पे simple अगर distance distance निकालते हैं, यह भी 3 है यह भी 3 है, यह भी 3 है यह भी आपका 3 है, और किती हो जागी 1 by 3, ठीक है ऐसे निकालते हैं यहाँ से में देखो, जो distance है वो में मिल गए 3 meter, ठीक है, centimeter पे निकालनी पड़ेगी because हमारी देखो, radius centimeter में L A, और देखो, इसने बोला है E per kilometer में बताना है milli henry में दिया है, तो milli henry per kilometer तो formula में आपको अल्रेडी लिखवा चुका है 0.2 log E ठीक है, log E D upon आपका R' यह formula बता है, यह आपका R' की value पहले निकाल देते है 0.77 88 इंटो आपकी radius 0.815 815, ठीक है तो यह में मिल जाएगा, यह आपके 0.6347 यहां तक ठीक है, और हमने आपके T की value अल्रेडी निकाल दिये यह आपके 300 cm ठीक है, दोनों हमेसा same unit में लेके चलो यह भी आपके cm में आ गई है तो अब यहाज से simple inductance निकाल देते ठीक है, और यह आपके unit लिक लेते है milli henry per kilometer ठीक है, unit लिकना मुद बोलना बहुत important है तो यहां से la ठीक है, पर phase के लिए निकाल देता है किता आगा देखो 0.2, ठीक है log आपका e तो आपके देको d किता है 300, तो यह आपका आगा 300 divided by, r- 0.63 0.637 6347, तो यहां से simple solve करेंगे ठीक है, calculator से तो आपको answer मिल जाएगा 1.231 1.231 1.231 milli henry per kilometer ठीक है, and per phase per phase, एक phase का निकाला है न इसलिए, ठीक है तो यह आपका हो गया answer, simple आपको formula based question पूचे जाते है, ठीक है inductance calculation से, आपका क्या हुआ conductor of 10 kilometer long, single phase 2 by line, are separated by distance of 1.5 meter, ठीक है यानि कि जो distance दीए, दो conductor की बीच की distance, यानि यह D, किता देदिया, इसलिए 1.5 meter, ठीक है 1.5 meter, और बोला देखो, the diameter of each conductor is 1 centimeter, diameter क्या है? 1 centimeter है, diameter 1 centimeter radius किती हो गई 0.5 centimeter, ठीक है इतना, फिर देखो क्या बोला, if the conductor R of copper, the inductance of the circuit is, बोला inductance of the circuit is, तो inductance, पूरे circuit का बोलने का मतलब है, या आपको दोनों conductor का निकालना है, यानि देखो, single phase 2 wire है, तो 2 wire है, तो 1 wire के लिए हमें formula पता है, ठीक है तो बट हमें चाहिए loop inductance, ठीक है formula मैंने बता दिया आपको, simple, आपका loop inductance क्या हो जाता है, double हो जाता है, ठीक है तो simple क्या हो जागा formula देखो, 0.4 हो जाएगा, ठीक है, normally 1 के लिए 0.2 आता है या पर, log e आपका, e upon आपका r' ठीक है, यह क्यों लिखा मैंने because मैं को चीह है, milli henry per kilometer में, ठीक है because देखो unit आपकी क्या, milli henry per kilometer, clear है, unit important है, यह आपका simple centimeter पर रख दो, यह आपका हो जाएगा, 150 centimeter यह आपका r' निकाल देते हैं r' आपका हो जाएगा, 0.7788 into आपकी radius, radius किती 0.5, 0.5, ठीक है तो आप multiply करोंगे, यह आपका 0.3894 clear है, आप simple सारी value input करो, आपका देखो, inductance किता मिल जाएगा, inductance equals to 0.4, ठीक है, आपका log e देखो, d किता आपका 150 centimeter, तो 150 divided by, simple 0.3894 3894, ठीक है इतना, उसको simply solve करेंगे यहाँ से में जो inductance मिलेगा, ठीक है यह आपका जाएगा, 0.4 multiplied with 5.95 log की value आजाएगी अब जो calculator होता है calculator में आपको एक तो मिलेगा ऐस log लिखा हुआ, एक आपको मिलेगा n, ln मिलेगा, ठीक है तो ln का मतलब है, कि उसका base e है ठीक है, और log लिखा हुआ, उसका base 10 है, तो वहाँ पे गलती मत कर देना कि आप value log यह वाला ले रहे हो और यहाँ पे value निकाल लो, ठीक है तो वह गलत हो जाएगा, because यहाँ पे basic है e है तो calculator में आपको ln यूज करना है, ठीक है तो l हमें यहाँ से देखो simple मिल जाएगा, 0.4 into 5.95 ठीक है, यह आपका आजाएगा 2.3815 ठीक है, unit important millihenry per kilometer अब इसने बोला है, ठीक है, ठीक है पूरे 10 kilometer के लिए बतानी है, ठीक है ठीक है, ठीक है, ठीक है ठीक है अब जिए हमने 1 kilometer के लिए निकाली है ना, तो 10 के लिए कैसे निकालेंगे, simple अब 10 से multiply कर दो, ठीक है 2.3815, ठीक है 8, 1, 5 unit important है milli henry किलोमेटर हमने simple multiply कर दिया जितने किलोमेटर के लिए निकालना था यानि कि आपका C option correct answer ठीक है आप simple देखो inductance में इस सारे formula based question है आप जितने formula आपको याद है तो आपसे question हो जाएगा formula याद नी है तो question आपसे नहीं होने वाला simple सी बात है लोकोशन देखते है inductance of power transmission line increase with अब आपका inductance होता है inductance कैसे लिखते है simple किसी भी एक conductor का में लिख लिए तो ठीक है LA लिख लिए तो जैसे यह मैंने आपको बताए किता होता है 0.2 log e आपकी जो distance होती है यानि जो spacing होती है दो conductors के बीच में या फिर बोल सकते हो phase conductor के बीच में valley distance d अपन आपका r dash लिए यह formula होता है unit क्या है यह आप है philly henry per kilometer ठीक है and per phase अब देखो यह आप है यह जो spacing है जो distance है अगर इसको आप बढ़ाते हो ठीक है तो आपकी inductance भी आपका बढ़ता है ठीक है तो simple क्या बोलेंगे increase in spacing between the phase conductor ठीक है spacing बढ़ा दो आपकी क्या होगी inductance increase हो जाएगा बट आप अगर radius को बढ़ाते हो यानि इस r dash को बढ़ाते हो तो आपका inductance कम हो जाएगा ठीक है inductance of a transmission line is minimum when अब देखो आप normally देखो जैसे दो conductor ले तो एक ये conductor आपका हो गया एक ये conductor हो गया ठीक है दोनों की radius भी same ये भी R और ये भी R ठीक है और जो दोनों conductor के बीच में जो distance है ये हमारी हो गई D ठीक है ये हमारा A conductor ये हमारा B conductor ये बोल सकते हो single phase है ये एक तरह से ठीक है इसमें आपका जब inductance लिखते हो inductance यानि किसी भी एक का ठीक है तो ये आप लिखते हो 0.2 ठीक है log e log e जो भी spacing है इनके बीच में upon आपका जो भी radius है उसका dash ये एफेक्टिव radius ठीक है ठीक है ये बीच में जो distance है वह आपकी same है ठीक है तो ये भी आपकी D है ये मान लेते जैसे A phase ठीक है ये आपका B phase और ये आपका C phase ठीक है तो अब देखो अगर मैं A phase के लिए inductance लिखता हो इस case में inductance लिखता हूँ तो ये तो same हाता है ठीक है 0.2 log E या तक तो आपका same है बट अब देखो मैं A conductor के लिए लिख रहा हूँ ठीक है तो इस B की वज़े से भी इस पर कुछ inductance और C की वज़े से भी कुछ inductance होगा जो external inductance की हम बात करते है ठीक है वह वह वाला तो इसमें देखो इस conductor का self ठीक है यानि इसका खुद का उसको हम लिखते है geometrical mean radius GMR clear है तो यह आपका formula बनता है आपके three phase system के लिए ठीक है देखो T1, T2, T3 ठीक है यानि यह वाली distance यह वाली distance यह वाली distance यह वाली distance तो यह पर फिलाल same है ठीक है और यह आपर आ जागा one by three clear तो ऐसे हम GMD निकालते है और GMR इस case में देखो simple GMR तो GMR किता हो जागा simple देखो 0.7788 ठीक है इंटु आपकी जो भी radius है ठीक है because conductor के जो radius ह सबकी save है तो मैं R लेके चल रहा हूँ ठीक है तो यह पर देखो इसने बोला कि LA आपका minimum होना चाहिए minimum मतलब कम होना चाहिए तो कम कब होगा यह आपका कम होगा जब आपका GMD कम होगा ठीक हो गम होगा तब आपका LA कम होगा और GMR आपका ज्यादा होगा तब तो क्या बो होता है देखो यह भी समझा देता हूँ जो GMR होता है geometrical mean radius ठीक है यह एक तरह से self की बात करता है तो inductance में इसकी value क्या लिखते है हम R लिखते है ठीक है और यह होती किती है 0.7788 into आपका radius R ठीक है बट आप अगर capacitance के लिए लिखते हो GMR capacitance के लिए GMR लिखोंगे capacitance तो यह conductor की radius के बराबर क्यों होता है विखोज आपके capacitance में ठीक है या फिर बोल सकते हो कोई भी अगर आपका conductor है ठीक है conductor में उसके inside में electric field क्या होती है 0 होती है ठीक है तो inside में electric field 0 होती है तो कोई भी आपका यहापे internal का case नहीं बनता ठीक है no internal case यह देखो जब आप inductance की बात करते ठीक है 0 होती है तो internal का कोई case ही नहीं बनता आपके capacitance में तो वापे आपके simple normal R यह आता है यहापे आपका radius R is more than R' ठीक है तो यह हम बोलते है कि जो GMR होता है वो capacitance circuit में ज्यादा होता है compared to inductance circuit ठीक है तो यह important question है तो आप याद रखिए ठीक है और क्यासा क्यों होता है आपके जो internal में electric field होती है आपके conductor के ठीक है वो आपके 0 होती है यह हम पढ़ते है कि कोई conductor है इसके inside electric field हम क्या लिखते है 0 लिखते है ठीक है इस वज़े से तो हम क्या बोलेंगे simple GMR is larger for capacitance calculation यह यह option आपका correct answer the self GMD of a conductor with three strands each of radius R and touching each other is ठीक है हमें क्या बतानी है self GMD GMD मतलब self GMD का मतलब होता है GMR बताना ठीक है geometrical mean radius देखो तीन conductor बोला ना तीन strand बोला ठीक है तो यह आपका एक हो गया यह आपका दूसरा हो गया ठीक है और यह आपका यह तीसरा हो गया ठीक है तीनों एक दूसरे को touch कर रहे है इस टाइप में हमें दे रखा है clear रहत ना अब देखो इनकी जो radius है यह भी आमें दे आ रही होगी और यह भी आपकी आर और यह भी आपकी आर हो जाएगी ठीक है तो यहां से आप एक तरह से एक चीज समझ रहे हो यहां पर भी टू आ रहे है ठीक है यहां पर भी टू आ रहे है ठीक है यह वाला strand मान लो A है यह आपका B है और यह आपका C है ठीक है अब ना है GMR ठीक है तो देखो कैसे लिखोंगे geometrical mean radius ठीक है तो पहले आपको लिखना पड़ेगा देखो self के लिए ठीक है यानि खुद के लिए खुद के लिए देखो क्या हो जागा simple 0.77888 इंटू आपका जो भी radius है ठीक है इतना अब देखो multiplied with अब देखो मैं मान रहा हूँ क तो देखो इस point पे और B point पे ठीक है B और C दोनों देखने पढ़ेंगे ना दोनों conductor पहले B तक देखा मैंने यह किती distance है total 2R है तो इसको हम 2R से multiply कर देंगे ठीक है multiply C के लिए लिखूँँगा C के बिच में किती distance है 2R इसको अगे 2R से multiply कर दूँगा total distance कितने एक दो तीन ठीक है तो किता हो जागा simple 1 by 3 ठीक है तो यहाँ से simple GMR किता आ गया देखो सब मैं आपका R है तो R को simple आप common ले लो ठीक है आपका common ले लिए हमने क्या बज़ answer आपको कॉंसा option correct answer हो गया देखो यह option आपका correct answer अब यहाँ पर देखो ठीक है यही पर एक और चीजगर में आपको बताओ GMR कोई भी standard conductor हो ठीक है यानि जैसे इसमें strand हो GMR upon आपका जो actual radius है यह value आपकी हमेसा कम मिलेगी आपको 0.7788 से जो देख सकते हो देखो यहाँ पर यह जो value है यह पूरी cube root में तो obvious सी बात है यह पूरी value आपकी इससे कम ही आपको मिलेगी ठीक है चीज यह holoconductor are used in transmission line 2 ठीक है तो holoconductor किसली यूज करते है corona loss को reduce करने के लिए ठीक है तो यह मैं already आपको last lecture में यह सारी चीज में आपको बता चुबा ठीक है in hv transmission the spacing between subconductor of a bundle is approximately ठीक है तो यह आपका किता रहता है 40 cm ठीक है तो be option correct answer for a stranded conductor the ratio of GMR to actual radiuses ठीक है तो यह आपका हमेश्चा क्या होगा less than .7788 ठीक है कैसे होगा यह आप देखो simple question number 135 देख लो उसमें मैंने आपको simple 3 strand लिए और 3 strand के लिए मैंने GMR निकाला है ठीक है और जो GMR आया न उसको आप अगर actual radius से divide करोंगे तो वह obvious ही बात है value आपको less than .7788 मिलेगी ठीक है उसमें आपका cube root उसमें और आ जाता है clear है चीज़ है तो अगला question देखते है bundle conductor in extra high voltage transmission system provide यानि कि देखो bundle conductor आप यूज करते हो extra high voltage transmission system के लिए इससे क्या फरक पड़ता है क्या होता है इससे यह पूछा है ठीक है तो आपको कोई 3 phase का system मानता है ठीक है अब जो current है न वो इन दो दो conductor के बीच में बराबर बढ़ जाएगा ठीक है ऐसे B phase में भी पहले एक conductor था अब मैंने एक और conductor लाके रख दिया ठीक है अब ऐसे ही मैं क्या करता हो 3 phase में पहले conductor था एक और मैंने लाके रख दिया तो यहापर मैंने क्या क्या बेसिकली एक या एक से ज्यादा conductor अगर same phase में हम रखते तो basically हम क्या कर रहे बंड्लिंग कर रहे यानि bundle कर रहे ठीक है तो इसी को हम बोलते हो bundle conductor अब बंडल conductor यूज करने से क्या होता है कि आपकी जो conductor है ठीक है उन conductor की जो effective radius है वो बढ़ जाती है यह जो पहले सिंपल एक conductor यूज हो रहा था तो यह रेडियस थी अब दूसरा एक और same phase पर conductor यूज किया तो overall जो effective radius है वो आपके increase हो जाती है ठीक है तो effective radius के बढ़ने की पर जैसे देखो आपका जो inductance है inductance आप क्या लिखते हो simple 0.2 ठीक है log e आपकी जो spacing है दो conductor के बीच में ठीक है divided पर आपका r- unit important है milli henry per kilometer ठीक है तो यह पर देखो आपके अगर एफेक्टिव रेडियस को बढ़ा रहे हो ठीक है sorry कम होगा तो XL क्या होगा देखो XL equals to यह आपका omega L तो L यह आपके कम हो रहा है तो XL आपका कम हो जाएगा यानि inductive reactance आपका कम हो जाएगा inductive reactance अगर कम होगा तो line मा आपका drop कम हो जाएगा ठीक है अब दूसरा दिखते capacitance के लिए capacitance क्या होता है पाई epsilon not divided by आपका हो जाएगा log e upon आपकी radius r ठीक है और unity यह आपके यह यह फेरड पर मिटर ठीक है और यह capacitance आपके दो phase के conductor के बीच में ठीक है किसी भी दो phase conductor के बीच में यह ground के respect में नहीं है अब देखो यहाप अगर इस r को बढ़ा रहे हो ठीक है bundle conductor यूज करके आर बढ़ेगा तो log e की यह वाली value कम होगी लॉग वाली value कम होगी तो capacitance आपका बढ़ेगा ठीक है चीज capacitance अगर बढ़ता है तो XC क्या होगा एकसी आपका होता है osen upon j omega c c यह पर बढ़ेगा तो 역सी आपकर में कम होगा तो यह आपधन करने से inductance कम होता है capacitance बढ़ता है ठीक है inductive reactance कम होता है एंड आपका capacitive reactance कम होता है ठीक है तो यह सारी चीज आपको पता होने चीजिए के bundle conductor से यह सब चीज होती है ठीक है तो आपका answer क्या हो जाएगा bundle conductor से क्या हो जाता है आपका capacitance increase हो जाता है यानि B option आपका correct answer which one of the following statement is not correct for the use of bundle conductor in transmission line ठीक है इसमें पूला है not correct clear रिचीज not correct कौन सा हो जागे simple increase in interference with communication line डी option आपका correct answer ठीक है because interference यह नहीं करता आपका bundle conductor are mainly using high voltage over a transmission line due to अब क्यों use करते है high voltage transmission line में bundle conductor because हमें क्या करना होता है corona को कम करना होता है ठीक है last selection में corona पूरा समझा चुका हो detail में तो see option आपका correct answer yes is the gmr of a sub conductor of a four sub conductor bundle conductor and d is the bundle spacing what is the gmr of equivalent single conductor यानि कि देखो आपके बाद 4 conductor है ठीक है 4 sub conductor एक दो ठीक है यह आपका तीन यह आपका च्यार ठीक है यह आपके कुछ conductor है से अब इसने बोला कि इस conductor ठीक है यह कोई भी एक particular conductor लिले लो इन एक conductor की जो आपकी self gmgds है ठीक है और इसने बोला है कि हर conductor के बीच में जो distance है छिए जो distance है यह आ आपकी किती है d ठीक है इसके बीच में D, इसके बीच में भी आपकी D, इसके बीच में भी आपकी distance क्या है? D, ठीकर सब के बीच में D है, तो अब देखो, अगर मैं इनके बीच में निकालता हो, ठीकर यह वाली distance हेताऊ दो conductor की बीच की, तो किती होजाएगी simple देखो पाइदोगरा स्पिर्यम D और D यह आपका हो जागा root to D clear resistance, symbol पाइदोगरा से निकाल सकते हो ठीक है न, तो अब देखो में को निकालना GMR ठीक है, तो मैं किसी भी एक conductor इस conductor को उठा देता हूँ, ठीक है यह conductor अब इस conductor के लिए मैं लिख रहा हो GMR देखो तो पहले मैं को self लिखना पड़ेगा self इसने बोलाए DS है, ठीक है self के यह आपका होगे DS ठीक है, multiply अब simple मैं को distance देखने है देखो अब मैं को पहले इस conductor के लिए देखेंगे ठीक है, तो कितने है, D distance है तो यह आपका D, multiply अब यहां से इस conductor के लिए देखो किती है, D distance है तो D, multiply अब इसको सिंप्लिफाय कर दो यहां पर यह किता हो जागा, DS तो ऐसे ही रखते DS, multiply यह दो को D, D, D तो यहां पर D cube हो गया D cube, multiply यहां पर इसको मैं लिख सेखेंगे और 2 की power 1 by 2 और इस पूरे की power आपकी है किती 1 by 4 तो इसको थोड़ा और सिंप्लिफाय करते है देखो, simple DS को ऐसे रखते, DS multiply आपका D cube clear है इसकी power किती है, 1 by 4 और यहां पर देखो, यहां आपका है 2 की power 1 by 2 1 by 2, multiply आपका 1 by 4 तो यह हो जागा, 8 हो जागा इसको मैं और और लिख लिए तो 1 by 8 1 by 8 ठीके चीज़ यह, अब 2 की power 1 by 8 इसको सिंबल आप calculator से solve कर दो यह आपको मिल जागा, देखो 2 की power 1 by 8 आपका होता है 1.09 1.09 ठीके ब्रैकेट, आपका Ds multiply, D की power 3 ठीके ब्रैकेट, इसका power आजाएगा 1 by 4, यह आपका हो गया GMR, clear चीज, यह चार सब conductor के लिए, ठीके यह आपका हो जाएगा GMR, clear ऐसा question मैं आपको 135 बताया था, ठीके 135 में Ds नहीं लिया था, Ds की जगवब हमने क्या लिया था, 0.7788R ठीकेट, वो आपका selfie होता है clear रे चीज ही है, बट इसने बोल लिया था, Ds लेना इसलिए हम Ds लेके चल रहे है, तो आपका answer कॉंट सा correct हो गया, तो देखाएगा आपका D option correct answer, ठीक है, ठीक है, बिकोज यह 1 by 4 है इस 1 by 4 का मतलब यह ही है ठीक है, ठीक है, देन यहां पर यह 4 लिग लिया तो यह 1 by 4 ही होता है, ठीक है, तो D option आपका correct answer Consider a bundle conductor of an overhead line consisting of three identical subconductor placed at a corner of an equilateral triangle as shown in the figure if we neglect the charge on the other phase conductor and ground assume that the spacing between the subconductor is much larger than their radius the maximum electric field intensity is experienced at, ठीको मैंना आपको बताया था, ठीको, bundle conductor का मतलब क्या होता है, कि आपने क्या किया कि एक या, एक से ज्जादा conductor रखे, ठीक है, इसमें a की same phase में, ठीक है, तो यह जो 3 conductor है, यह तरवी उसे bundle है, ठीक है, bondる conductor है, तो यह 3 conductor आपके same phase में, ठीक है, यह 3 conductor माले तो हमारे a phase में यह चीज आपके clear है तो same phase में है तो current आपका इन सब में बराबर divide होता है ठीक है तो ऐसा बोल सकते हैं कि current same current flow होगा तीनों में ठीक है तो same current flow होने का मतलब देखलो मानलो जब आपका positive था ठीक है because alternating current में continuously alternate होता रहा था positive, negative positive, negative ठीक है तो एक time में मानले था positive है तो सारे positive होंगे उस time ठीक है सारे आपके positive होंगे और जब negative होगा आपका alternating का part जब negative आएगा तब आपके सारे negative होंगे ठीक है तो यहापे देखो यह जैसे आपका एक conductor है इसमें ठीक है दूसरा conductor आपका देखो यहापे तीसरा conductor आपका यहाँ पर है तिनों एक क्या करते एक्यूलेटरल ट्राइंगल फॉर्म कर रहे है यानि सारी डिस्टेंज जो है वो सेम है ठीक है तो कुछ ऐसा आपका यह फिगर आपको दे रखा है अब इसने कुछ पॉइंट्स दिया मैं ठीक है यह जो जैड पॉइंट है यह आपको लग के टीक है तो एस फोई बाहरो दॉस्ट के लिएसे नीचे कि तरफ होगी और इस वाले कंडंक्टर की तरफ की तरफ से यह बाहरा कितरब होगी, ठीक है, ऐसे देखो यह W point, उपर वाले की वज़े से, नीचे कितरब होगी ऐसे, ठीक है, और इस conductor की वज़े से, यहाँ पे होगी, ठीक है, अब देखो, X पे अगल लिखता हूँ, तो उपर वाले की वज़े से, नीचे होगी, ठीक है, और यहाँ पे यह जो conductor पर तो सारे रो का पर आपके उपर की तरह और कोई भी एक दूसरे का पोस्ट निकर रहा ना ठीक है तो आपका इसका मतलब क्या हुआ कि y point पे आपकी maximum electric field है because देखो दूसरे आप अगर देखते हो ठीक है माल लो आप z देख रहे हो ठीक है तो z में देखो क्या हो रहा है यह एक दूसरे को cancel कर देंगे ठीक है w में देखो यहाँ पे इनका जो resultant आएगा ठीक है वो एक दूसरे को cancel out कर देगा ठीक है एक पे भी ऐसी resultant cancel out कर देगा बट y जो है y में देखो सारे उपर की तरह बहर हो है ठीक है कोई यह पे vector आपका एफ़ी बोल सकते हो कोई भी electric field lines आपके एक दूसरे को cancel out नहीं कर रही ठीक है तो यह क्या हो गया maximum electric field यहाँ पे हो गई तो कौन से point पे हो गई आपकी maximum electric field आपके y point पे ठीक है याई बी option आपका correct answer proximity effect आपका देखो proximity effect क्या होता है यह मान लो कोई हमारा एक conductor है ठीक है और इसके पास में दूसरा हमारा conductor है कोई clear है इसमें मान लेते हैं को current flow हो रहा है यह आपका कोई current flow रहा है is conductor में ऐसे इस conductor में भी आपका current flow हो रहा है ठीक है यह आपका कोई current flow हो रहा है इस conductor में । दोनों में देखो save videos देखो same direction में current flow हो रहा है तो एगर आप magnetic field बनाते हो ठीक है man any field कुछ जैसे होगी ठीक है मैग consumers हो जाएगी magnetic field और इस conductor के लिए आप अगर magnetic field बनाते हो उसकी reaction कुछ इस type में हो जाएगी ठीक है यह आपकी क्या हो रहा है यह जो अंदर वाला जो portion है यह आपका क्या बोलता proximity effect यानि basically क्या बोल सकते हो कि effective area कम हो गया जैसे skin effect में भी ऐसा ही कुछ हो रहा था ठीक है और अगर यह opposite direction में होते है तो inside वाले portion में ज्यादा current flow होता ठीक है यह चीज़ आपको वियाद रखनी है अब यह आपको large conductor में ज्यादा होता है frequency ज्यादा होता है और अगर पा essentially eliminated with standard conductor आप अगर standard conductor यूज करते हो तो आपका यह eliminate हो जाते है proximity effect ठीक है तो यह भी आपका correct है simple कि आप बोलेंगे all of the above यानि D option आपका correct answer following effect are associated with transmission line यानि देखो आपकी transmission line में यह एफेक्ट होते है skin effect, corona effect और proximity effect फिर बुलाए the effective resistance of a conductor is increased by यानि किस effect की वज़े से effective resistance आपका increase होता है हमें पता है कि skin effect में जो आपका effective area होता हो जाता है और proximity effect में भी हमारा effective area कम हो जाता है ठीक है तो दोनों में अगर area कम होगे तो resistance आपका बढ़ जाएगा तो आपका simple क्या बोलेंगे one and third यानि इसी option आपका correct answer because corona effect में आपका resistance increase नहीं होता ठीक है ना capacitance in equivalent circuit of a transmission line is due to ठीक है तो यह आपको other potential difference के वज़े से यानि D option correct answer यानि किसी भी दो point पर potential difference आपका create हो गया और बीच में कोई insulator है तो वहाँ पर आपका capacitance form हो जाता है ठीक है if separation between three phase transmission line is increased then तो देखो simple यह तो already में कुशन आपको करवा चुको देखो separation बोलने का मतलब क्या होता है कि आप GMD को बढ़ा रहे हो GMD ठीक है geometrical mean distance ठीक है formula में आपको already लिखवा चुको GMD को आप बढ़ाते हो हमने क्या देखा था inductance तो हमारा बढ़ रहा था इंडक्टेंस बढ़ रहा था बढ़ जो capacitance है यह क्या हो रहा था आपका कम हो रहा था ठीक है चीज़ यह अभी हमने देखा जो capacitance होता है ठीक है अगर मैं simple neutral के respect में लिखता हूँ या फिर बोल सकता हूँ ground के respect में ठीक है तो formula क्या बनता है 2pi epsilon 0 divided by log e gmd upon gmr ठीक है gmd upon gmr इसमें इंटर्णल का case बनता नहीं तो gmr लिखने की जुरूत नहीं है नॉर्मल रेडियस आती है ठीक है अब देखो unit इसके होती है farad per meter अब देखो gmd आप अगर increase करते हो तो यह log की value बढ़ेगी यह value बढ़ेगी तो capacitance आपका कम होगा इसने बोला कि capacitance हमारा increase होना चाहिए तो gmd को बढ़ाके तो हम capacitance increase नहीं कर सकते है तो यह तो गलत हो क्या increase in height of conductor above the ground यानि क्या बोल रहा है कि आपका जो यह tower है यह आपका कोई tower है और यह आपका कोई wire होता है ठीक है इनके बीच में है तो हमें पता है कि इस wire और इस ground के बीच में ठीक है potential difference होता है और बीच में air होती है insulator होती है तो capacitance form होता है ठीक है तो यह क्या बोल रहा है कि इस capacitance की value को हम increase कर सकते है अगर यह वाली distance जो है ठीक है ग्राउंड और conductor के बीच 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 जो distance तो यह से आप क्या समझते हो कि capacitance is inversely proportional to distance ठीक है तो distance को आप अगर बढ़ाओंगे तो capacitance सो उल्टा कम होगा पर इसने बोला increase होना चाहिए तो height increase करके आप capacitance को increase नहीं कर सकते ठीक है तो क्या बोलेंगे बोद first and second are false the horizontally placed conductor of a single phase line operating at 50 hertz are having outside diameter of 1.6 centimeter and the spacing between center of the conductor is 6 meter the permittivity of free space is 8.854 into 10 to power minus 12 farad per meter the capacitance to ground per kilometer of each line is तो देखो जहां पर देखो जो D है जो spacing है दो conductor के बीच में यह में किती दिया देखो 6 meter ठीक है तो simple centimeter में लिख लो 600 centimeter हो जाएगी यह और जो इसने diameter दिया ठीक है diameter 1.6 दिया तो radius किती हो जाएगी simple इसका आदा यानि कि 0.8 centimeter तो spacing मिल गई और हमें radius भी मिल गई ठीक है और इसने permittivity की value दीए epsilon naught ठीक है जिता दिया देखो 8.854 multiply 10 की पाफर माइनस 12 farad per meter तो देखो हमारा जो capacitance to ground होता है capacitance to ground यानि लिख लेते है a phase ले ले तो और यह n यानि ground के respect में तो formula आपका क्या बनता है देखो तू पाई epsilon से multiply कर दो और नीचे भी 1000 से multiply कर दो तो यह किलोमेटर में बन जाएगा तो यह आपकी क्या जाएगा देखो उस time जब 1000 से multiply करोंगे तो टू पाई epsilon naught इंटू ठीक है नीचे आपको यह हो जागा simple log e ठीक है जो भी spacing है अपन आपकी radius इसकी unit क्या बन चुक है पर किलोमेटर हुआ है ठीक है बिकोज आपने 1000 से multiply किया है सब क्या गरो simply सारी value पूट कर दो ठीक है निकाल लो देखो तू पाई इंटू आपका देखो 8.854 multiplied with 10 की पावर minus 12 multiplied with 10 की पावर 3 यह पाई जागा देखो log e facing आपकी 600 cm divided by radius आपकी 0.8 cm तो इसको आप simply calculator से small कर सकते हो ठीक है यह आपको मिल जागा देखो 8 399.26 multiplied with 10 की पावर minus 12 तो इसको फर्दर देखो कैसे लिख सकते हो 8.399 इसको इसको देखो यह क्या है आपका 8.399 इसको मैं approximate 4 लिख ले तो ठीक है 8.4 multiplied with 10 की पावर minus 9 ठीक है युनिट आपकी क्या हो जागी यह आपको क्या हो जाएगा आपको simple एक formula याद दोना चाहिए था आपका question easily हो जाता आपका कौनसा answer हो जाएगा देखो 8.4 यानि 10 की पावर minus 9 यानि बी option आपका correct answer the charging reactance of 50 km length of the line is 1500 ohm यानि कोई आपकी 50 ohm 50 km वाली कोई transmission line है ठीक है तो चार्जिंग reactance है charging reactance बोलनेगा मतलब होता है capacitance की बात कर रहा है ठीक की बात कर रहा है ठीक है एककी आपका 1500 ohm अभ इसते बोला कि यही एकर आपका hundred kilometre के लिए आपको पता कंड़ना है तो कित्ता होगा hundred kilometer के लिए आपका जो xc है इसको dash लिख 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 लिख, xc dash कित्त ओम हो गार यह पूँचा है ठीक है तो आपका जो reactance होता है Capacity reactance आपके लिख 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 तो 1 upon omega c ठीक है एंड आपका देखो, जो capacitance है Capacitance आपका directly position रोता है length के यारी जित्ती बड़ी transmission line होगी उत्ता जादा आपका capacitance होगा ठीक है यह बोलने का मतलब यह है तो यहाँ से क्या समझते हो कि xc जो आपका होता है xc वो inversely position होता है आपके length के ठीक है तो यहाँ से अगर आप simple निकालते हो देखो दो निकाल दो xc डेश upon आपका xc ठीक है तो simple क्या हो जाएगा यहाँ पर length आपकी देखो कौन सी first case की divided by length of second case clear है तो यहाँ समे को तो निकालना xc डेश xc किता हो जाएगा देखो xc कि आपके multiply l1 upon l2 clear है तो xc मेरे यहाँ पर किता है देखो 1500 ohm clear है multiply l1 किता है 50 km divided by l2 किता है 100 km ठीक है तो simple यह 0 से 0 cancel यह 0 से यह 0 cancel ठीक है 150 multiply with 5 किता आजाएगा simply 750 ohm इतनी आपको करने की जरूद थी नहीं because length को आप कर रहे हो double अगर length को double करते हो ठीक है यह आपका है double तो आपका capacitive reactance या फिर charging reactance half हो जाएगा ठीक है because inverse relation में रहते है न clear है चीज़ यह तो आपका c option correct answer bundle conductor are used to ठीक है तो bundle conductor आपके corona loss को reduce करने के लिए उज़दे और line inductance को reduce करने के लिए उज़दे ठीक है याई नि d option आपका correct answer अब दोनों में आपको समझा चुका हूँ सारी detail में कि कैसे reduce करता है ठीक है तो आज के लिए बस जित्ता ही करेंगे बाकी questions हम अगले video में करेंगे thank you very much